देखिए बोल हमसे ये रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में छः गुणे दस की पावर छः चक्कर पर सेकेंड की दर से घूम रहा है। लूप में तुल्य प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करिए, यानी कि आई की वैल्यू हमसे पूछा है। यहाँ पर देखिए बोल रहा है कि कोई इलेक्ट्रॉन है, यानी कि Q की वैल्यू क्या है, एक इलेक्ट्रॉन के बराबर ये दिया है। बोल रहा है कि एक वृत्ताकार मार्ग में चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगा रहा है, लेकिन वो बोल रहा है कि चक्कर पर सेकेंड। हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर कभी भी चक्कर पर सेकेंड की बात करें, चक्कर पर चक्कर पर सेकेंड यानी कि रिवोल्यूशन पर सेकेंड की अगर बात करता है तो हम बोलेंगे कि ये हमारी आवृत्ति है। आवृत्ति का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, इसको हम दिखाते हैं एन से या एफ से, अपन यहाँ पे एन से दिखाएंगे, ठीक है। यहाँ पर अब देखिएगा हमसे पूछा है कि आप बताइए कि इसमें धारा कितनी प्रवाहित होगी। आपको पता है, अच्छा एक चीज़ और हम आपको बता दें कि जो फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति होती है वो वन अपॉन टी यानी कि ये टाइम पीरियड यानी कि समय है, समय, ठीक है। अगर आई की बात करें तो I is equals to Q upon T होता है, ठीक है। I equals to Q by, यहाँ पे कैपिटल टी ही ले लेते हैं, I equals I equals to Q by T, इसको हम लिख सकते हैं Q into one upon T, लेकिन वन अपॉन टी की वैल्यू किसके बराबर है, एन के बराबर, तो यानी कि ये आ जाएगा क्यू एन, यानी कि I is equals to Q N आ जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करें I is equals to Q की वैल्यू किसके, एक इलेक्ट्रॉन के बराबर है। एक इलेक्ट्रॉन की वैल्यू होती है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम इंटू, अगर देखा जाए एन, तो यहाँ पर एन की वैल्यू दे रखा है, दे रखा है सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स रिवोल्यूशन यानी कि चक्कर पर सेकेंड, चक्कर पर सेकेंड आपको ये दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर हम चक्कर पर सेकेंड यानी कि छः गुणे दस की पावर छः आपका ये लिखेंगे। यहाँ से अगर देखा जाए तो I is equals to आ जाएगा सोलह छक्के छियानवे यानी कि nine point six into ten की पावर माइनस थर्टीन एम्पियर आपका ये करंट आ जाएगा, ठीक है। इसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। ये आपका nine point six into ten की पावर माइनस थर्टीन एम्पियर ये आपका करंट आ जाएगा। मेन चीज़ था यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को समझना। अगर इतनी बातें आपको समझ में आ गई हैं तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। आपके लिए इजी क्वेश्चन है, इतना टफ क्वेश्चन नहीं है। बस हाँ ये है इसमें कि कुछ बातों को ध्यान में रखना होता है, ठीक है। चलिए।